हेलो फ्रेंड वेलकम तो मैं यूट्यूब चैनल स्टेडिविद गुरूपल्स और आज हम पढ़ने वाले हैं अबाउट प्रिजिस एंड स्टी जो टैप्स क्या होते हैं प्रिजिस एंस्टी जो टाइप्स एंड कैसे एटिटूट से रिलेटेड हैं तो फ्रेंड्स वेंड प्रिजिदिस एट वाट इस बेसिकली अब बेसलेस प्रिकन्सेप्शन और एटिटूट तोवर्ड अमेंबर अशब एक ऐसा प्रिकन्सीव थौट एक ऐसी एंप्सिंट जिसका कोई बेस नहीं है मतलब कोई भी ऐसी बात मान लेना जो हवा में है जिसके कोई तथ्य नहीं जिसके कोई लॉजिक नहीं है और मोस्ट इंपोर्टन बात यह है कि यह जादातर निगेटिव होते हैं तो इनका हम क्यों पढ़ रहे हैं हम इसलिए पढ़ रहे हैं क्योंकि इनका बहुत स्ट्रॉंग प्रभाव देखा जाता है इंफ्लूंस एक जाता है और हाओ पीपल में बहुत इंटराक्ट करके हैं कि यह दूसरे लोग के साथ भीफ करते हैं और कैसे उनके साथ मिलते चुलते हैं जैंगा के सुम्स परी एंगि पता जött о कि हमने हमने जो एब तो नहीं किसे क्वार्टायस किलो को TWO ड़ीन हिए, έχज्स है विव के व कामना प्रोंđ जकी जोगन है में ब्रोंटिनी जकार्च में तोवर्ड ज़की अत्री में लिए यह क्या करते है ते टेंदेंसी तो डिस्क्रिमिनेट अगेंस दा अधर ग्रूप ऑफ दा सोसाइटी एंड यह बेसिकली किन के तरफ इस बेज वांदा रेज सेक्स रिलिजिन कल्चर एंड मोर तो इसके बहुत सारे टाइप भी है जैसे कि हम किस बैसे पर डिस्क्रिमिनेट क सेक्शल ओरेंटेशन नेशनालिटी एंड शोश्यक्नामिक स्टेटिस उन इन सब पैक्टर्स के बेसिस पर ही इनके टाइप्स बना दिया जैसे कि आप देख सकते हैं रेसिजम ब्लैक और वाइट को लेके अभी भी यूएस जैसी डवलप कंट्री में राइट हो जाते हैं सेक्सिजम यह तो all over the world है मेल फिमेल को लेके अभी भी इक्वालिटी को लेके बहुत चर्चा में रहता है यह टॉपिक एज़िजम है एज को लेके बहुत कि जाती है कि लिए फिर्स फिर्स क्लास के लोगों को इतनी प्रिविलेश थी कि वह ट्रेन में भी यह और ऐसा नहीं हो सकता था कि थर्ड क्लास का बंदा है वह फिर्स में ट्रेवल कर सकता है आपने एक फेमस मुवी देखी होगी टाइटानिक जिसमें की इसका एक्जामपल बहुत अच्छे से देखा जा सकता है नेक्स इसी होमो फोबिया अब होता है होमो फोबिया एक होमो सेक्ष्वल से तो यह एक डर भी एक उनके एक प्रीजंशन एक प्रीकंसेप्शन है कि यह हमें नुकसान पुचा सकते हैं या हम पर अटाइक कर से हैं लाइक डाट नेशनलिजम अपने नेशन को लेके भी बहुत ज़्यादा डिस्क्रिमनेशन या फिर कहें कि अटाइक करता है उस नेशन में जाए टर्रीस टूपलते हैं ऐसे ही कुछ धारना यह जो है आमोर नेक्सार जिलिजियस प्रिजिजिजिजो कि बहुत है हर जगा देखने को मिलती है जिलिजिजिजिजन को लेके इतने सारे राइट हो जाते हैं इतने सारे मॉब इसमें देखा गाए कि जब आश्यांस चाले जाते है तो लिंच लांकोने जाते हैं आपटे तो लिंच कर लेते हैं रिजिजिजिज़ पर जाए पस्राइब― अब यह इ सब्सक्री हैं अ ड्क यह उनकी प्रिकनसप्शना स्सूरीजिजिजिजिजिजिजिज next are the how prejudices and stereotypes are interrelated and how they take as their topic so when we discuss about the prejudices they are basically the stereotyping and the discrimination and bullying this result when we prejudize to this stereotype is a fixed belief we are discriminating and bullying the preconceived thoughts for a group of people so in many cases the prejudices are based on the stereotypes the preconception is a simplified assumption about a group based on the experiences and beliefs I have just said that in your experience you have made a belief assumption which is not rational or logic so stereotypes can lead to the faulty beliefs I have just said that misbeliefs are based on the preconceptions so they can lead to both prejudices and discrimination but we have got an output that says that prejudices and stereotypes they emerge as a part of a result of normal human thinking who is normal human thinking in order to make sense of the world around us so information of the world around us so information of the world around us so information of the world around us owuit how things of the world around us why things of the world around us understand ourselves taking out the world's friend What जो तो नित्नी सारह इंफॉमेशन मिल रही होती है एक यूजिकली तो समझने के लिए हम कैटेगरीज बनाते कि हमें कुई इनफॉमेशन प्रोसेस कर सके इसके साथ हमें स्टेक्स भी करने लग जाते हैं उसे सीजिक क्या होती है प्रजीडिसी प्रजीटिस स्टीरोटाइप में कनवर्ट हो जाती है तो पिजिदी सेंट स्टीरोटाइप साथ जस्ट तू एक्जाम्पल सब्सक्राइब दी में इंडर्स्टेंडिंग दा वर्ल्ड एंडू मेंक सेंस आउट ऑफ दी इन्वारमेंट सो इस पर रिसर्च और कि गई है यह ऐसे ही नहीं कोई थियोरी है प्रैक्टिकल बेस्ट एक्सपेरिमेंट है मैं रिच्टा सरकाप दे देती हूं उसका कि क्या है इन्हें क्लासिक एक्सपेरिमेंट ऐसा हुआ था की ग्रूप पीपल वस सेलेक्टेड और उनको एक बुकलेट दी गई थी और बुक इंस्ट्रक्शन के साथ उनको फिफ्टी डॉलर्स का कैश प्रैस भी रखा गया था पर इंस्पाइट ऑफिट जो रिजल्ट ने कहीं के आया वह यह था कि मोस्टी सब्जेक्ट्स ने यह बोला कि मैन आर हैविंग मोर हाइट थैन दी विमन हाला कि सबकी सेम हाइट थी पर इंस्पाइट थी चाहिएं था जर्खे रिजल्र्ट थी इंस्ट्रक्शन के धाएट यह था उनको फ्री प्रिज़्यों थाएट था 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 प्री आज एनको थाष्म थार्टी था उत्यों था की विमन की हाइट ज हू है मैन से कम होती है so this experiment shows a clear-cut example of prejudices and stereotypes so how to reduce it मताब इसको reduce क्यों करना चाहिए और कैसे करना चाहिए friends, it's very important in today's world to reduce this prejudices and stereotypes because it is the reason of many crimes against the other group of the people be it mob lynching, be it religious rights या फिर बहुत सारे ऐसे anti-social events and incidents होते रहते हैं तो हम क्या कर सकते हैं, हम कर सकते हैं training we can train the people to be more empathetic वो दूसरों के बारे में वैसे ही सोचे जैसे अपने बारे में सोचे they should think in their shoes, they should feel empathetic toward the other group of the people और यह training जो है बच्चपन से ही moral learning के रूफ में बच्चों को स्कूल में पढ़ाना चाहिए और train करना चाहिए next is gaining public support and awareness for the anti-projudice social norms में तो society के अपने अपने norms होते हैं तो यह बहुत individual responsibility हो जाती है हर citizen की वह ऐसी awareness करें ऐसी upbringing लाए society में कि जो कि anti-projudices हो फॉल्स beliefs ना हो फॉल्टी beliefs ना हो बहुत अच्छे से awareness और public support इसे मिले next is increasing contact with a member of other society now it's very evident जब two groups of members निरंतर interact करेंगे और contact में रहेंगे so it creates a very good ambience good environment to live in and वहां पे chances कम हो जाते हैं next people make aware of the inconsistence of their own beliefs अब यह जो है थोड़ा साइक लोगों को अपने अंतर आत्मा में भी जहांकर देखना चाहिए कि उनमें क्या कमिया है rather than putting their assumptions or preconceptions on the other group अपने inconsistence को पहचाना next is the government का काम हो जाता है कि passing laws and regulation that require fair and equal treatment for all group of people आजकल वैसे तो most of the countries are democratic but अभी भी कुछ ऐसी countries जहां पर यह नहीं है तो वहां पर ऐसे laws and regulation लाने चाहिए तो friends this was about the prejudices and stereotypes I hope our concept clear हुआ होगा अजर friends आपको मेरी वीडियो अच्छी लगते हैं वर्थुल लगते हैं तो please share and subscribe करें and keep motivating me to put such videos for you thank you